नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट की जो H नाम वाले जातक होते हैं, जैसे किन्हीं का नाम हरीश होगा, किन्हीं का नाम हरिओम होगा, तो जो H नाम वाले लोग होते हैं उनके लिए 2024 से 2035 तक का समय कैसा रहेगा, इन 12 वर्षों में आपके जीवन में क्या-क्या होने वाला है। वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले समय का एक टोटका है, तो आपको उसे भी सुनना है और आजमाना है, ताकि आने वाले वर्षों में आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं हो। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं, परंतु उससे पहले क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके कैरियर के बारे में। दोस्तों, कैरियर के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बेहतर नहीं, बहुत ज़्यादा बेहतरीन होने वाला है। कैरियर के क्षेत्र में आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। अपने कैरियर में हर कार्य को करने में आप एकदम से सफल होने वाले हैं। आपके कैरियर के क्षेत्र में भगवान शनि और गुरु बृहस्पति ये दोनों आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करने वाले हैं और इन दोनों के सहायता से कैरियर के क्षेत्र में आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होने वाली है। दोस्तों, आप में से बहुत लोग होंगे जिनके पास में कोई काम नहीं होगा, जिनके पास में कोई नौकरी नहीं होगा। तो आने वाले वर्षों में अगर आप नौकरी करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके पास में कोई काम हो, तो नौकरी की तलाश आपको करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप नौकरी की तलाश करते हैं तो भगवान शनि नौकरी को खोजने में आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करेंगे और भगवान शनि के सहायता से आपको नई नौकरी की प्राप्ति होगी और उस नौकरी के क्षेत्र में आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होने वाली है। आप में से बहुत लोग होंगे जो पहले से नौकरी करते आ रहे होंगे, तो आने वाले वर्षों में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपकी उन्नति काफ़ी ज़्यादा होगी। आपके पद में, आपके तनख्वाह में भी बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होने वाला है। लेकिन राहु और केतु जो है वो आपके नौकरी के क्षेत्र में आपको परेशान करने का प्रयास बहुत ज़्यादा करेगा। आपके क्षेत्र में जो आपके सगे संबंधी होंगे, जो लोग आपके साथ काम करते होंगे, वही लोग आपके विरोध में कोई गुट बना देंगे, कपट करना शुरू कर देंगे और इस कारण से आपके कार्य क्षेत्र में आपको परेशानी का सामना काफ़ी ज़्यादा करना होगा। दोस्तों, आपके नौकरी के क्षेत्र में आपको जो भी काम दिया जाए उस काम को करने में आपको लापरवाही नहीं करना है। अपने विरोधियों को आपको कोई मौका नहीं देना है, क्योंकि अगर आपके विरोधियों के पास में आपके विरुद्ध कोई मौका मिल जाता है तो वे लोग आपको परेशान बहुत ज़्यादा करेंगे और ऐसे वक्त में आपका भाग्य भी आपका साथ बिल्कुल भी नहीं देगा।
इसके बाद बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। मित्रों, पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो उथल पुथल से भरा हुआ रहने वाला है, क्योंकि आपके पारिवारिक जीवन के मामलों में ग्रह गोचर आपकी सहायता बिल्कुल भी नहीं करेंगे। छोटी मोटी बातों पर आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाएगा और ऐसे वक्त में आपके परिवार के क्षेत्र में, आपके पारिवारिक जीवन में आपको समस्या का सामना, मनमुटाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। दोस्तों, अगर आपके परिवार में कोई पैतृक संपत्ति के कारण विवाद चल रहा हो तो उस विवाद को आपको ख़त्म करने का प्रयास हर हाल में करना होगा, क्योंकि अगर आप ये नहीं करते हैं, विवाद चलते रहता है तो आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा अस्त व्यस्त हो जाएगा और आपको समस्या का सामना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करना होगा। दर्शकों, संभव है कि आने वाले वर्षों में आपके माता-पिता का स्वास्थ्य भी ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा और माता-पिता के स्वास्थ्य के कारण आपके परिवार के सभी लोग बहुत ज़्यादा परेशान होंगे और आपके परिवार का जो माहौल होगा, जो वातावरण होगा, वो बहुत ज़्यादा खराब होने वाला है। दोस्तों, अगर संभव हो तो आपको अपने घर परिवार में कोई ना कोई धार्मिक कार्य, कोई भी पूजा पाठ कुछ दिनों के अंतराल पर आपको अपने घर परिवार में करते रहना चाहिए। अगर आप ये करते हैं तो आपके परिवार का जो वातावरण होगा वो कहीं ना कहीं सही रहेगा। और अगर संभव हो तो अपने घर के लोगों की बातों का सम्मान भी आपको हर हाल में करना होगा, क्योंकि परिवार के जो लोग हैं उनकी बातों को, उनके विचारों को अगर आप ज़्यादा सम्मान नहीं देते हैं तो यह भी आपके घर के माहौल को ख़राब करने में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। तो इस पॉइंट पर भी आपको ध्यान देना है। इसके बाद है आपका स्वास्थ्य। मित्रों, सेहत के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। भगवान शनि आपके मानसिक तनाव को बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं। आपके मानसिक शांति को भगवान शनि भंग कर देंगे और इस कारण से आपका स्वास्थ्य आपका साथ ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं देगा। दर्शकों, आने वाले वर्षों में कुछ ऐसे काम होंगे जिस काम को करने से आपको मानसिक शांति की प्राप्ति बहुत ज़्यादा होती हो। तो जिस काम को करने से आपको मानसिक शांति मिलता हो, आपको खुशी मिलता हो, तो ऐसे काम को आपको हर हाल में करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ये करते हैं तो यह आपके स्वास्थ्य को अच्छा बनाने में आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करेगा। परंतु इसके अलावा आप में से बहुत लोग होंगे जो नशापान करते होंगे, जो धूम्रपान करते होंगे, जो शराब का सेवन करते होंगे। तो आने वाले वर्षों में इन चीज़ों को भी आपको हर हाल में छोड़ना होगा, क्योंकि नशापान को अगर आप नहीं छोड़ते हैं तो यह आपके सेहत के मामलों में आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेगा और इस वक्त ऐसे समय में आपका भाग्य, आपका समय भी आपका साथ बिल्कुल भी नहीं देगा। अगर संभव हो तो आपको योग, व्यायाम, एक्सरसाइज प्रत्येक दिन करना चाहिए, क्योंकि यह आपके स्वास्थ्य को अच्छा बनाने में आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करने वाला है।
इसके बाद बात करते हैं आपके आर्थिक जीवन के बारे में। दोस्तों, आर्थिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो अच्छा रहने वाला है। भगवान शनि पैसे कमाने में आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करने वाले हैं और भगवान शनि के सहायता से आप अपने जीवन में पैसे बहुत ज़्यादा कमाने वाले हैं। परंतु आप में से जो भी लोग पैसों का लेन देन बहुत ज़्यादा करते हो, पैसों का आदान प्रदान बहुत ज़्यादा करते हो, तो पैसों के लेन देन में आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि जल्दबाजी में अगर आप पैसों का लेन देन कर जाते हैं तो आर्थिक रूप से यह आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देगा। तो इस पॉइंट पर भी आपको ध्यान देना है। दर्शकों, आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो आने वाले वर्षों में पैसों को कहीं लगाना चाहते होंगे, अपने पैसों को कहीं भी निवेश करना चाहते होंगे। तो निवेश के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ देगा और अगर सही जगह पर आप पैसों को लगाते हैं, पैसे इन्वेस्ट करते हैं, तो आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होने वाली है। दोस्तों, अभी आपने सुना आपके आने वाले वर्षों के राशिफल के बारे में। अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। तो उपाय बहुत ज़्यादा सामान्य है। आपको प्रत्येक सोमवार के दिन महादेव की पूजा करनी चाहिए और शिवलिंग का आपको अभिषेक करना चाहिए। अगर आप ये करते हैं तो यह उपाय आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा और इस उपाय से आपको आने वाले वर्षों में बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी और फ़ायदेमंद होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।